जय भोलेनाथ दोस्तों, ग्यारह बज के forty four minute, eleven point forty four A M, Sunday का दिन है, आज सोलह तारीख है, सोलह जनवरी Sunday, eleven point forty four forty five A M, ग्यारह पैंतालीस। चलिए DISCLAIMER पहले देख लेते हैं। काफ़ी लोग इंतज़ार कर रहे हैं अगले वीक क्या होगा, क्या पैन आउट होगा। ऑलरेडी दो वीक NIFTY बड़े बड़ी बड़ी वीकली कैंडल बना के ऊपर आया है। एक्चुअली देखा जाए तो तीन वीक ही बोल सकते हैं, क्योंकि हैमर भी बना था उसके पहले वीक में। तो अच्छा खासा इस जनवरी महीने की जो शुरुआत हुई थी, ये DISCLAIMER आप ज़रूर से पढ़ लीजिएगा, इसको पढ़ना अनिवार्य है, मैंडेटरी है। ये मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिलो द टाइटल लिखा हुआ रहता है। इस जनवरी महीने की शुरुआत तीन तारीख को हुई थी प्रतिपदा के दिन से, और कल पूर्णिमा के दिन है, यानी कि पूरे पंद्रह दिन में NIFTY ने बैंड बजा दी तीन से अठारह, अ, तीन से सत्रह। तो नया साल तेजी वालों के लिए एक तेजी का आगाज लेके आया, लेकिन क्या ये आगाज फिर से यही अंदाज में चलेगा आगे या अंदाज बदलेगा? आज हम पूरा एनालिसिस करेंगे, देखने की कोशिश करेंगे बिना बायस्ड हुए कि मार्केट सच में करेक्शन करने वाला है या फिर नए ऑल टाइम हाई बनाने वाला है या कुछ और करने वाला है या सिर्फ कंसोलिडेट करने वाला है। तो हर एक पॉइंट डिटेल से हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को विदाउट स्किप करिए देखिएगा, मेहनत है इसमें। तो मैं चलिए स्टार्ट करता हूँ सिंपल चार्ट से। NIFTY का सिक्स मंथ्स का डेली चार्ट। पिछले दो दिन में, पहले दिन इसने एक हैंगिंग मैन, या आप ये बोल सकते हो हैंगिंग मैन भी बोल सकते हो, ड्रैगन फ्लाई डोजी, इसका हाई तोड़ा, लेकिन कन्विंसिंगली हाई नहीं तोड़ा। कल फ्राइडे को जो हाई तोड़ा इसका, और लो भी तोड़ा, तो एक तरह से ये हमको कोई डिसीजन दे के नहीं गया फ्राइडे को। पिछली वाली कैंडल का हाई भी तोड़ा और लो भी तोड़ा, ठीक है। मगर क्लोज जो है, क्लोज दो पॉइंट नीचे किया। तो इन द इस हिसाब से हम लोग बोल सकते हैं कि दो पॉइंट नीचे ही क्लोज किया, मगर हाई लो दोनों थोड़ा कंफ्यूज करके गया आपको। अब हमारा टेक्निक क्या बोलता है कि फ्राइडे के दिन हाई टूटना सही नहीं होता है, तो अगले वीक में ये हाई टूटना चाहिए, लेकिन क्लोजिंग भी हाईएस्ट आनी चाहिए थी, तो वो नहीं आई, लेकिन फिर भी हम इसको हाईएस्ट ही मान सकते हैं। तो मुझे लगता है मंडे की ओपनिंग तो एक बार ऊपर की तरफ होगी ओपनिंग, उसके बाद मार्केट गिरेगा, वो भी बताता हूँ क्यों। तो पहला पॉइंट है कि ऑलरेडी 98.58 पे स्टॉकिस्टिक है, जो मेरा ही निकाला हुआ दुनिया का दूसरा शख्स नहीं जानता इसके बारे में, ठीक है। मतलब जो मुझसे सीखेगा वही जानेगा या मुझसे सुनेगा। ये मेरी रिसर्च है और ये हमेशा काम करती है, हमेशा। तो 98 ये अगर 50-60 पॉइंट बढ़ता है यहाँ से तो हाई से तो 330 340 तक जा सकता है, 320 तक। तो वहाँ से मार्केट 150 पॉइंट एटलीस्ट गिरेगा, ये तो ये बता रहा है, ठीक है। यानी कि ओवरबॉट है, बाकी कुछ भी ओवरबॉट आपको नहीं दिख रहा, लेकिन फिर भी मैं इसके बेस पे इतना कॉन्फिडेंटली बोल रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया सिंपल पॉइंट। दूसरा हम मेजर पॉइंट देखते हैं BANKNIFTY का भी, फिर हम डिटेल में करेंगे आज एनालिसिस। BANKNIFTY दो दिन से lower low and lower high बना रहा है, ठीक है, वीकनेस है, लेकिन कल इसने एक क्या काम किया, हेमर बना दिया। लोअर लो लोअर हाई बनाया, लेकिन हेमर बनाया। हेमर से मैं डरता बहुत हूँ, लेकिन डर तब निकल जाएगा जब हेमर का लो टूट जाए, हाई के ऊपर क्लोज नहीं हो और लो टूट जाए। लो कितना था अड़तीस हज़ार सात और हाई कितना था अड़तीस फोर फोर्टी एट। या तो हाई के ऊपर क्लोज करेगा तो BANKNIFTY फिर से तेज़ी की तरफ जाएगा, और अगर लो तोड़ देता है तो कंटिन्यू, ठीक है। अब BANKNIFTY में एक चीज़ और दिखाता हूँ मैं आपको। BANKNIFTY ने अगर आप ठीक से देखोगे, सॉरी, ये चौंतीस हज़ार अठारह, तो आप देख सकते हो 61.8% पे BANKNIFTY ने एग्जैक्टली रेजिस्टेंस किया, अपना टॉप बनाया।
61.8 परसेंट किसका? जो ये टोटल फॉल आया था BankNIFTY का, ये हाई था BankNIFTY का 41,829, 41,829 माइनस जो लो बनाया था अभी रिसेंटली, वो बना था चौंतीस हज़ार अठारह का, चौंतीस हज़ार अठारह, सात हज़ार आठ सौ ग्यारह पॉइंट की गिरावट आई थी BankNIFTY में। Seven thousand eight hundred eleven points अपने टॉप से गिरा BankNIFTY 41,829 से 34,018। ठीक है, अब इसका 7,811 का 61.8% हम निकालेंगे तो होता है चार हज़ार आठ सौ सत्ताईस पॉइंट, से four thousand eight hundred twenty seven point. इसको अगर हम जोड़ देते हैं किसमें, 34,018 में, तो ये फिगर निकल के आता है thirty eight thousand eight forty five. और आप देखो thirty eight thousand eight forty five और BankNIFTY का हाई कितना है, 851। तो एग्जैक्टली 61.8% की रिट्रेसमेंट किया BankNIFTY ने इस टोटल फॉल का, 61.8% पर रिट्रेस किया। और ये गोल्डन रेशियो होता है, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला, इसका मतलब हो सकता है अब ये लेवल पार करना इतना आसान नहीं होगा BankNIFTY का। तो अब BankNIFTY में तेज़ी तभी बनेगी जब एट फोर, एट फिफ्टी के ऊपर क्लोजिंग आती है, वरना BankNIFTY कितना करेक्शन कर सकता है वो हम देखते हैं। ऑलरेडी दो दिन से कर रहा है, लेकिन कितना कर सकता है, दो दिन से तो कर रहा है, अब कितना कर सकता है उसका कैसे निकालेंगे हम। अब हम इसको भूल जाएंगे, अब हम रिसेंट राइस को देखेंगे कि रिसेंट लो से रिसेंट हाई कितना बना। ये रिसेंट लो है ये वाला, और ये रिसेंट हाई है 851। ठीक है, तो चौंतीस हज़ार अठारह माइनस चौंतीस, थर्टी एट एट फिफ्टी वन, चार हज़ार आठ सौ तैंतीस पॉइंट बढ़ा है, चार हज़ार आठ सौ तैंतीस पॉइंट इंटू फिबोनाची में आपको पता ही है सबसे पहला नंबर होता है 23.6, उसके बाद 38.2। तो हम लोग या तो 23.6 जोड़ सकते हैं इसका या 38.2। तो अगर हम पहले 23.6 देखते हैं 4800, तो 1140 पॉइंट होता है। तो 1140 पॉइंट माइनस करूंगा अड़तीस आठ सौ इक्यावन से, तो सैंतीस हज़ार सात सौ दस का टारगेट आता है मिनिमम, मिनिमम टारगेट सैंतीस सात सौ दस का। तो ऑलरेडी अड़तीस हज़ार तो आ ही चुका है फ्राइडे को, ठीक है। तो भी अभी जगह है इसमें तीन सौ पॉइंट और गिरने की, ठीक है, twenty three point six percent. लेकिन अगर हम इसका thirty eight point two percent निकालें तो वो होता है अट्ठारह सौ छियालीस point, eighteen forty six point. Eighteen forty six point को thirty eight eight fifty one से माइनस करेंगे तो टारगेट एग्जैक्टली आता है सैंतीस हज़ार चार का। ये मुझे करेक्शन लगता है BANKNIFTY में इतना आएगा ज़रूर, thirty eight point two percent इस राइज का, rise from here to here and thirty eight point two percent retracement. तो सैंतीस हज़ार चार, अड़तीस हज़ार पाँच का तो लो बना चुका कल फ्राइडे को, यहाँ से हज़ार पॉइंट की फॉल एटलीस्ट बनती है। अगर उसके बाद देखना चाहो तो फोर एट थ्री थ्री का हम फिफ्टी परसेंट निकाल सकते हैं, वो होता है चौबीस सौ सोलह पॉइंट। माइनस करेंगे अगर हम three eight eight five one से तो ये आता है छत्तीस चार सौ चौंतीस लगभग यहाँ। तो या तो यहाँ तक आएगा करेक्शन या यहाँ तक। तो BANKNIFTY तो मुझे नहीं लगता कि हाई तोड़ने वाला है अभी ऑलमोस्ट। अगर लेकिन मैं सावधान तब हो जाऊंगा जब फ्राइडे के हाई के ऊपर क्लोज आ जाएगी, क्योंकि हैमर बना हुआ, ठीक है। तो ये BANKNIFTY का, और इसकी भी स्टॉकिस्टिक बहुत ज़्यादा तो नहीं है लेकिन नाइन्टी थ्री है, तो इसका कोई टेंशन नहीं है। तो BANKNIFTY वीक है लेकिन हैमर बना है। अब आ जाते हैं हम लोग डिटेल चार्ट पे। तो सबसे पहला चार्ट है मेरा NIFTY का, ये वीकली चार्ट है, ठीक है। ये NIFTY का वीकली चार्ट है। यहाँ पे दो सौ पचपन की क्लोजिंग आपको। अब यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ की है ये वीकली चार्ट पे। ये जो लो बना था याद है आपको, सात हज़ार पाँच सौ ग्यारह, कब, मार्च दो हज़ार बीस में। मार्च दो हज़ार बीस में जो सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इलेवन का लो बना था, उस वीक से मैंने लाइन कनेक्ट किया और इस एंड को कनेक्ट किया। ये कौन सी तारीख है, छब्बीस सात वाली वीक का जो लो था पंद्रह हज़ार पाँच सौ तेरह, उसको कनेक्ट करके मैंने ये ट्रेंड लाइन को आगे बढ़ाया। अब ये ट्रेंड लाइन में क्या दिख रहा है, यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन टूटी थी इस जगह ब्रेकडाउन आया था जब सत्रह चार सौ चालीस को Nifty ने तोड़ा था। कब? बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को, ट्वेंटी सेकेंड नवंबर। उसके बाद ये इस ट्रेंड लाइन के नीचे ही, अरे इस ट्रेंड लाइन के नीचे ही अपना समय बिताया। एक वीक, दो वीक, तीन वीक, चार वीक, पाँच वीक, छः वीक, और ये सातवीं वीक में वापस इस ट्रेंड लाइन को इसने छू दिया। कौन सी वीक में? इस लास्ट वीक में। इसको छुआ, इस लाइन को एग्जैक्टली छुआ, लेकिन इसको क्रॉस नहीं कर पाया। ठीक है, यानी कि अगर हम आसान भाषा में बोले तो ये ब्रेकडाउन आया और इतना नीचे गया सोलह चार सौ तक, और वापस से इस ब्रेकडाउन को रिटेस्ट किया। इसको रिटेस्ट करना बोलते हैं इस ट्रेंड लाइन को। तो इसके हिसाब से ये वीकली क्लोजिंग तो नीचे आनी चाहिए, ये कंफर्म बता रहा है ये, क्योंकि ये, ये तब मैं तेज मानूँगा जब अगली वीक में इस अट्ठारह तीन सौ पचहत्तर के ऊपर क्लोजिंग आए, जो कि मुझे इम्पॉसिबल लग रही है नेक्स्ट वीक में क्लोजिंग आना। इम्पॉसिबल मैंने वर्ड यूज कर दिया, ठीक है। और किसी भी नॉलेज वाले आदमी के पास इससे ज़्यादा ज्ञान है तो उससे पूछ लीजिएगा। मैंने वर्ड ही यूज़ कर दिया कि इम्पॉसिबल है अठारह तीन सौ पचहत्तर के ऊपर क्लोजिंग आना नेक्स्ट वीकली क्लोजिंग। क्यों? ये डाउनफॉल, ये ब्रेकडाउन आया था, रिटेस्ट यहाँ तक का लो बनाया सोलह चार सौ दस का, वापस से इस ट्रेंड लाइन को छूने गया है, छू दिया कल वीकली में, लेकिन इसको क्रॉस नहीं कर पा रहा। अब क्रॉस कब होगा? अगली वीक में क्रॉस होने के लिए इसको 375 का लेवल तोड़ना पड़ेगा, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस। तो मुझे लगता है देखिए अगली वीक में या तो जैसे कि स्टॉकेस्टिक काफ़ी ऊपर है, या तो ये क्या करेगा अगली वीक में सुबह तेज खोलेगा, क्योंकि 286 का हाई तोड़ना इसके लिए अच्छी बात है, तो 300 का हाई बना के सुबह खोलेगा, या 310 या 320, तो मैक्सिमम हाई सुबह का 340 बन सकता है मंडे को मैक्सिमम, अगर तेज खुलता है तो। मैक्सिमम बोल रहा हूँ मैं, मैक्सिमम 340। वहाँ से एक गिरावट लाएगा डेफिनेटली, 150 पॉइंट की तो गिरावट गारंटीड आएगी वहाँ से, गारंटीड। लेकिन आप मान के चलो वहाँ से वो यहाँ तक का करेक्शन देगा, कहाँ तक का? इस लेवल तक, ठीक है। तो नेक्स्ट वीक में इतना करेक्शन देके सत्रह नौ सौ के करीब लाके फिर से हो सकता है अगले वीक में यहाँ तक छूने जाए। तब अगली बार जब छूने जाएगा तब मतलब क्या है कि अगर यहाँ तक आता है करेक्शन नेक्स्ट वीक में, अगर यहाँ तक आता है करेक्शन तो 17,940 के करीब नेक्स्ट वीक आ सकता है। 17,900 के करीब आ सकता है नेक्स्ट वीक, 940 के करीब। यहाँ तक करेक्शन आके और वापस से इसको छूने जाए तब 18,500 का हाई भी बन सकता है। ये एक तरीका है। और एक तरीका क्या है, वापस से यहीं से गिरावट चालू हो जाए नेक्स्ट वीक, एक टॉप खोल के यहाँ से गिरावट चालू हो जाए, 300 का टॉप बना के और 17,280 तक आ जाए। 280 कहाँ से लाया? ये जो ग्रीन कलर की ट्रेंड लाइन है डाउनवर्ड स्लोपिंग, ये रेजिस्टेंस से मैंने ड्रॉ किया है। इस रेजिस्टेंस से इसको, इसका सपोर्ट इसको मिल सकता है इस महीने में। तो इस महीने का बॉटम मुझे सत्रह दो सौ के नीचे का नहीं लगता है। इस महीने का बॉटम पंद्रह दिन हो चुके हैं, आप पंद्रह दिन का महीना बाकी है। तो या तो मंडे की ओपनिंग में तेज होने से मैं ज़्यादा खुश होऊँगा, भले बीस पॉइंट हो चाहे तीस पॉइंट हो, और गिरावट आएगी वो डेफिनेट है, लेकिन डेढ़ सौ दो सौ की आएगी या पाँच सौ छः सौ की आएगी वो हमको मार्केट बताएगा। अब ये हो सकता है नेक्स्ट वीक आपको सत्रह नौ सौ ला के वापस से इस लाइन को छूने जाए, ये जो ब्रेक ब्रेकडाउन वाली लाइन, ताकि लोग ज़्यादा कंफ्यूज, वापस से छूने जाएगा तो इसको चार सौ, चार सौ तीस तक जाना पड़ता है, ठीक है, अगर छूने जाता है तो, और नहीं जाता है तो इसको यहाँ आना ही है, अगले दो वीक में यहाँ पहुँचना है। ये दो वीक बढ़ गया, ठीक है, ये ब्रेकआउट वीक है, तो इस ब्रेकआउट को, ये ब्रेकआउट हुआ, करेक्ट, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट यहाँ हुआ, तो ये ब्रेकआउट को रिटेस्ट करने आएगा तो यहाँ तक आ सकता है। ये जो ब्रेकआउट हुआ इस ग्रीन लाइन का सत्रह पाँच सौ चालीस पे यहाँ ब्रेकआउट आया था वीकली ग्रीन लाइन का, ठीक है, ट्रेंड लाइन का, और अब ये रेजिस्टेंस के एग्जैक्टली खड़ा है। तो अब वापस से जब गिरावट आएगी तो इस ग्रीन लाइन पे सपोर्ट बनेगा, क्योंकि ये ग्रीन लाइन टूट गई, ये ग्रीन लाइन जो रेजिस्टेंस थी अब सपोर्ट का काम करेगी, तो ये 280 पे सपोर्ट आता है, 250 समझ लीजिए, एग्जैक्ट फिगर नहीं बता सकता। तो ये मेरा मानना है इस महीने में बहुत ज़्यादा चांस है हम सत्रह तीन सौ देखेंगे, 90% मैं एश्योर्ड हूँ, 10% नहीं। अब आ जाते हैं हम डेली चार्ट पर, ठीक है।
अब ये डेली चार्ट है, इसमें मैंने एक चैनल बना रखा है अपवर्ड राइजिंग। यहाँ पे क्लियर कट मैंने ऑलरेडी कल उस वीडियो में बता दिया। तो यहाँ बता रहा है कि अगर मंडे को ये लेवल टूट जाता है एक सौ, एक सौ नब्बे एक बड़ा सपोर्ट का काम कर रहा है मंडे को नीचे में। लेकिन यहाँ देखिए इस ग्रीन चैनल के भी टॉप पे खड़ा है। तीनों लाइन, तीनों लास्ट तीनों हाई इस ग्रीन चैनल के रेजिस्टेंस पे, तो रेजिस्टेंस पे मार्केट खड़ा तो सपोर्ट इसका यहाँ बन रहा है ये चैनल का। तो सत्रह सात सौ तो आपको नेक्स्ट वीक आ सकता है, सत्रह सात सौ साठ तक नेक्स्ट वीक। नेक्स्ट वीक का टारगेट मेरा सेवनटीन सेवन हंड्रेड फिफ्टी है या आठ सौ मान सकते हैं राउंड, राउंड फिगर। और मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है कि नेक्स्ट वीक हम सत्रह आठ सौ तक आएंगे। सुबह भले ही तेज खोल ले, तो ये चैनल भी हम रेस्पेक्ट देंगे। अब इसी में मैं आपको थोड़ा सा लास्ट ईयर की दिसंबर से फरवरी पे ले जाना चाहूँगा, 2020, करेक्ट, यहाँ पे है ना। हाँ, अब 2020 में आप देखो, सॉरी 2021 में, सॉरी लास्ट ईयर 21 था ना, 2021 में आप देखो 21 तारीख को एक NIFTY में बड़ी गिरावट आई थी, 21 दिसंबर को 2021, सॉरी 20 को देखना पड़ेगा, ये, ये तो अपना, अपना वाला ही है। हाँ बीस, 20 ही देख रहे हो, सॉरी 2020 में, 21 में तो अभी हुआ ही था। 2020 में 21 दिसंबर को एक बड़ी गिरावट आई थी NIFTY, उसके पहले दिन की क्लोजिंग थी 760 की, 13,760 पे क्लोज था NIFTY 18 तारीख को, और 21 तारीख को कोई मंडे था, 18 तारीख को क्लोजिंग थी 13,760, 13,760 की क्लोजिंग थी 18 दिसंबर 2020, 2020 फ्राइडे को।
21 तारीख को मंडे खुला तो thirteen thousand seven seventy seven का हाई बना के Nifty thirteen thousand one thirty one आया, यानी कि दिन के दौरान 630 पॉइंट गिरा, 630 पॉइंट। 18 तारीख को फ्राइडे था, 21 तारीख को मंडे था 2020। अब इसी की सिमिलरिटी मैं दिखाता हूँ। दिसंबर, इस बार 17 तारीख को फ्राइडे था दिसंबर में, और Nifty की क्लोजिंग थी सोलह नौ सौ पिचासी। इस बार, इस साल, मतलब लास्ट ईयर मैं 2020 का आपको दिखाया, अब 21 का दिखा रहा हूँ। 17 तारीख को फ्राइडे था, Nifty ऑलरेडी टूटा हुआ था सोलह नौ सौ पिचासी पे, लेकिन अगले दिन जो मंडे था 20 तारीख को, वहाँ Nifty ने लो कितना बनाया, सोलह चार सौ दस, यानी कि 600 पॉइंट की गिरावट from the closing of Friday. ये फ्राइडे है और ये मंडे है, ये मंडे 600 पॉइंट। 600 पॉइंट क्यों गिरा ये भी आपको पता ही है, क्योंकि ये जो फ्लैग बन रहा था इसकी हाइट 600 पॉइंट थी, ठीक है, और ये फ्लैग आज भी चालू ही है, एग्जैक्टली रेजिस्टेंस पे हम, और अब ये टारगेट बना रहा है सत्रह आठ सौ। अब सत्रह आठ सौ टूटेगा तो सत्रह दो सौ भी आएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? तो यहाँ टूटा तो एक ही दिन में टारगेट आ गया, इसीलिए मैंने उस दिन आपको वीडियो बना के बोल दिया कि ये लॉलीपॉप है टू हंड्रेड ई एम है, अब आप ऊपर की तरफ जाओगे, ये सबको याद है, ठीक है। <coughs> क्यों? ये 600 पॉइंट का चैनल था तो 600 पॉइंट तो इसने कर दिया पूरा, तो मैं समझ गया था ये टू हंड्रेड ई एम ए नहीं छुएगा उसके पहले। अब इस दिन यहाँ पे एंट्री किया इसने, जिस दिन इसने इस चैनल में वापस री एंट्री कब किया, जब इसने सत्रह पाँच सौ बीस को तोड़ा तब से। और ये कब की डेट है, जनवरी की पहली तारीख, दिसंबर तक ये इस ट्रेंड, इस चैनल के नीचे रहा और घुस गया जनवरी में। <coughs> जनवरी में इस चैनल में घुसने के बाद अब इस चैनल के टॉप पे ये तीन कैंडल बना चुका है। अब हो सकता है इसके लोअर एंड पे आएगा, नेक्स्ट वीक आए, बहुत ज़्यादा चांस है सत्रह आठ सौ, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको, लेकिन मैंने जो स्टोरी बता रहा था वो क्या बता रहा था, सत्रह और बीस की। तो ये देख लीजिए आप, सत्रह और बीस को सेम चीज़ हुई 2020 में भी। अब उसके बाद 2020 में क्या हुआ, यहाँ से जो तेज़ी चालू हुई वो Nifty को, अगर इसको लो को हम देखें तेरह एक सौ इकतीस, तो यहाँ तक ये कहाँ पहुँच गया, तेरह जनवरी तक कहाँ पहुँच गए हम चौदह जनवरी मान सकते हैं, चौदह हजार छः सौ तिरपन, यानी इस लो से इस लो से तेरह एक सौ इकतीस के लो से ये पंद्रह सौ पॉइंट भाग गया। कब तक? इक्कीस जनवरी इक्कीस दिसंबर से तेरह जनवरी। वही चीज़ यहाँ पे भी हो रही है, यहाँ पे भी वही हो रही है। इक्कीस दिसंबर से चौदह जनवरी तक हम, या तेरह जनवरी देख लेते हैं, तो हम कितना पॉइंट भाग गए? सोलह चार सौ से अठारह दो सौ, सत्रह सौ पॉइंट, क्योंकि उस समय इंडेक्स तेरह हज़ार के इस पे था, अब सत्रह अठारह हज़ार पे है, तो थोड़ा ज़्यादा तो भागेगा। एग्जैक्टली वैसा ही हुआ, तेरह तारीख तक यहाँ पे भी भागा, करेक्ट, क्योंकि यहाँ तेरह हज़ार पे था, तो परसेंटेज वाइज सब सेम है। अब उसके बाद इसने चौदह तारीख को <coughs> एक तेजी की थी, तो तेरह और चौदह लगभग सेम है। देखिए तेरह और चौदह इसमें भी सेम है, तो यहाँ पे भी तेरह और चौदह सेम है, करेक्ट, तेरह और चौदह यहाँ पे भी सेम है। लेकिन पंद्रह को इसने, सॉरी, पंद्रह को इसने गिरावट दिया, यानी कि मंडे को मार्केट माइनस तो जाएगा, ये बता रहा है, और ट्यूसडे को भी माइनस जाएगा। ये दो दिन माइनस हुआ, उसके बाद तेरह चौदह के बाद दो दिन माइनस हुआ, और यहाँ पे भी तेरह चौदह के बाद क्या हो सकता है, दो दिन माइनस के हो सकते हैं, भले एक नया हाई बना के माइनस हो, टू नाइन्टी बना के, थ्री हंड्रेड बना के, ठीक है। तो सिमिलरिटी देखिए, और उसके बाद इसने क्या किया, दो दिन रिकवरी की, मतलब मंडे ट्यूसडे माइनस, हम अगले वीक के लिए बता रहे हैं, वेडनेसडे थर्सडे प्लस, और फ्राइडे से बड़ी गिरावट चालू। अब ये बड़ी गिरावट फ्राइडे को नया हाई बना के होगी, नया हाई बना के, नया हाई क्या बनेगा, अठारह तीन सौ पचास या अठारह चार सौ। और उसके बाद फ्राइडे का टॉप से अगर आप देखोगे, हम आगे के लिए चर्चा कर रहे हैं, तो पाँच छः ट्रेडिंग डेज में ये ग्यारह सौ पॉइंट गिर गया। तो हम ये मान सकते हैं NIFTY सत्रह तीन सौ आ सकता है इसी महीने में, क्योंकि उनतीस तारीख को इसने तेरह हजार पाँच सौ छियानवे का लो बना दिया, लगभग ये वाले लो के आसपास। <coughs> इस लो से ये, ये वाला लो कितना, कितना ऊंचा रहा, थर्टीन वन थर्टी वन से तेरह पाँच सौ छियानवे कितना दूर है, थर्टीन वन थर्टी वन से तेरह पाँच सौ छियानवे उनतीस तारीख को बना, चार सौ पैंसठ पॉइंट का हायर, हायर लो बनाया। इस लो से, सॉरी, ये जो बड़ा लो था इससे चार सौ पैंसठ पॉइंट ऊपर लो बनाया इसने, हायर लो, ठीक है। तो हो सकता है NIFTY में भी NIFTY में भी ये जो लो बना इससे चार सौ पैंसठ पॉइंट या हम परसेंटेज में जोड़ते हैं, तेरह हज़ार एक सौ तीस का चार सौ पैंसठ पॉइंट कितना परसेंटेज होता है, साढ़े तीन परसेंट ऊपर का लो बना है, साढ़े तीन परसेंट। तो हम सोलह चार सौ दस का साढ़े तीन परसेंट निकालते हैं, प्लस फाइव एटी फोर, सोलह चार सौ दस। तो एक्सपेक्टेड लो ये हमको बता रहा है सोलह हज़ार नौ सौ छियानवे, sixteen thousand nine ninety six का लो बना रहा है इसी महीने में, अगर इसी पैटर्न को फॉलो करता है। लेकिन ये संभावना है, ये तो तुक्का है। Sixteen thousand nine ninety six भी पॉसिबल है इसी महीने में अकॉर्डिंग टू this चाल। लेकिन हम इसको इतनी तवज्जो नहीं देंगे, सिर्फ बताने के लिए मैंने बताया कि सब कुछ हो सकता है। अब सोलह नौ सौ छियानवे मेरे हिसाब से कहीं और भी आ रहा था, वो क्यों आ रहा था देखता हूँ मैं। यस, एक जगह मुझे सोलह नौ सौ छियानवे लेके आ रहा था मार्केट, वो इस ट्रेंड लाइन को मैं इसको आगे ले जाता हूँ। मैं अगर मैं लाता हूँ यहाँ पे उनतीस तारीख, सत्रह तारीख, सत्ताईस तारीख को एक्सपायरी है ना, तो यहाँ पे भी सत्रह हज़ार उन्नीस पे ये, ये, ये जो रेड कलर की लाइन आ रही है सपोर्ट है, तो ये भी सोलह नौ सौ छियानवे का इशारा कर रही है। कौन सी ट्रेंड लाइन? ये जो फॉलिंग ट्रेंड लाइन थी, <coughs> इसको अगर नीचे आते हो NIFTY सपोर्ट लेगा तो सोलह नौ सौ छियानवे ही आता है। देखिए जनवरी महीने के लास्ट तक सत्रह हज़ार दस पे राइट साइड में आपको दिख रहा होगा।
यहाँ तक आता है, तो इस ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिल गया। फिर यहाँ से तू अठारह उन्नीस जा। तो मैं later half of the month में बियरिश हूँ NIFTY में, नॉट बुलिश। कुछ भी हो जाए, बस एक संभावना मैं नहीं नकारता हूँ कि अगर दो दिन का करेक्शन आता है, ऐसा दो दिन आ गया ये और ये, और उसके बाद हो सकता है दो दिन वापस से इस लाइन को छूने जाए और उसके बाद ऐसा करेक्शन आए। तो मेरा क्लियर कट व्यू है कि मंडे को अगर थोड़ा सा भी ऊपर खुलता है पचास साठ पॉइंट, तो आप पूरा ताकत लगा के शॉर्ट करिए, ठीक है, क्योंकि मैं तीन सौ पचहत्तर के ऊपर नेक्स्ट वीक में कोई भी हालत में जाते हुए नहीं देख रहा हूँ मार्केट को, नेक्स्ट वीक में किसी भी हालत में, ठीक है। और मेरा टारगेट इस सीरीज़ का पहला टारगेट है सत्रह आठ सौ जो आने वाला ये जनवरी सीरीज़ का, और दूसरा टारगेट है दूसरा टारगेट है मेरा सत्रह तीन सौ, सत्रह आठ सौ, सत्रह तीन सौ और सोलह नौ सौ छियानवे। ये तीनों टारगेट अभी भी मेरे जिंदा है, मगर सत्रह आठ सौ के लिए मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय Hind, love you all. Video पसंद आए, मेहनत पसंद आए तो प्लीज़ लाइक्स दो तीन हज़ार दीजिएगा, तब कल सुबह मैं धमाकेदार एक और वीडियो लाऊंगा, मॉर्निंग वीडियो।